कार्यालय जिला आयुर्वेद अधिकारी बेमेतरा chhattisgarh ने भर्ती संबंधी सूचना का एक विज्ञापन जारी किया है। दोस्तों नमस्कार, आप देख रहे हैं zeroperiod. zeroperiod की आज की वीडियो भर्ती संबंधी सूचना को लेकर के है, जिसे जारी किया है जिला आयुर्वेद अधिकारी बेमेतरा ने। इस विज्ञापन में सीधी भर्ती के जिक्र के बारे में मैं आपसे बात करूंगा। एक पत्र का हवाला दिया गया है, पत्र का क्रमांक है वन सिक्स सेवन फाइव, सोलह सौ पचहत्तर। इसके तहत जिले में रिक्त चतुर्थ श्रेणी के कुल 20 पदों के लिए छत्तीसगढ़ के मूल निवासियों से आवेदन पत्र दिनांक 9/6/2023 सायंकाल 5 बजे तक कार्यालय जिला आयुर्वेद अधिकारी बेमेतरा में केवल डाक या स्पीड पोस्ट के माध्यम से आमंत्रित किए जाते हैं। तो दो बातें बहुत स्पष्ट हैं। एक तो आपको अपना आवेदन केवल डाक से भेजना है या फिर स्पीड पोस्ट से भेजना है। डाक स्पीड पोस्ट दोनों का पर्पस एक ही है, आप सामान्य डाक से भेजें या स्पीड पोस्ट से भेजें, मगर पोस्टल फॉर्मेट में ही एप्लीकेशन आपको सबमिट करना है। दूसरी बात कि 9 जून के पहले पहले आपका आवेदन संबंधित विभाग को मिल जाए। 9 जून शाम 5 बजे तक आपका आवेदन संबंधित कार्यालय तक पहुंच जाए, इस बात की सुनिश्चितता तय कर लें। भर्ती के संबंध में विज्ञापन दिशा निर्देश संबंधी विस्तृत विवरण की जानकारी जिले की वेबसाइट पर उपलब्ध है और सूचना पटल पर भी जाकर के आप देख सकते हैं। जिले की जो वेबसाइट है वो है bemetara dot G O V dot in. ये पूरा का पूरा जो पीडीएफ है वो मैं आपको अपने टेलीग्राम चैनल और अपने वेबसाइट पर भी उपलब्ध करा दूंगा। उन दोनों के लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, ताकि अगर आप इस संबंधित विभाग के वेबसाइट तक या संबंधित विभाग के आईडी तक जाने में कहीं कोई दिक्कत महसूस कर रहे हो तो आप इन दोनों माध्यमों से, चाहे टेलीग्राम चैनल हो या फिर मेरी वेबसाइट हो, वहाँ पर से भी आप इसे डाउनलोड कर पाएंगे। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चले जाएं, वहाँ पर आपको लिंक मिल जाएगा। अब आइए इसमें समझते हैं कि कौन-कौन से कितने-कितने पद हैं। ये ऑफिशियल लेटर मैंने सीधे आपके साथ शेयर किया है, इसलिए कुछ सिग्नेचर्स भी आपको दिख रहे होंगे जो ऑफिशियल लेटर पे होते हैं। ये विज्ञापन को वापस मैं आपको फिर से दिखा रहा हूँ, जिसमें पदों की संख्या के बारे में पूरा विवरण आपको देखने को मिल जाएगा। भृत्य का एक पद है और वो मुक्त पद है। चौकीदार का एक पद है, वो भी मुक्त है। और औषधालय सेवक के 18 पद हैं। ये 18 पद बटे हुए हैं, 6 मुक्त हैं, 4 महिला अनारक्षित है और 2 जो है भूतपूर्व सैनिक के हैं, 2 मुक्त है अनुसूचित जाति के लिए, 1 मुक्त है महिला के लिए। अनुसूचित जनजाति का एक मुक्त पद है, अन्य पिछड़ा वर्ग का एक है मुक्त और एक महिला। कुल मिलाकर के इसको अगर मैं सम अप कर लूँ तो 18 पद होते हैं। तो 18 पद औषधालय औषधालय सेवक के और एक एक पद भृत्य और चौकीदार के मिला दूं तो कुल मिलाकर के 20 पदों की रिक्तियां आई है बेमेतरा के जिला आयुर्वेद अधिकारी कार्यालय में।
शैक्षणिक योग्यता की अगर मैं बात करूँ तो भृत्य, चौकीदार और औषधालय सेवक, ये तीनों के लिए आठवीं बोर्ड उत्तीर्ण मांगा गया है न्यूनतम क्वालिफिकेशन। आयु सीमा 18 से 35 का कहा गया है और जो प्रचलित नियम है उसके हिसाब से आपको छूट भी मिलनी है। किसी भी स्थिति में छूट का जो मापदंड है वो 45 वर्ष से अधिक नहीं हो सकता, ये बात इस पर लिखी हुई है। आगे बढ़ें तो आवेदन पत्र प्राप्त होने की तिथि के बारे में फिर से एक बार इसमें उल्लेख किया गया है। 10 जून संध्या पाँच बजे तक लिखा हुआ इस पर और उसके पहले पहले पंजीकृत डाक या स्पीड पोस्ट से पहुँच जाए। पता इसमें बिल्कुल स्पष्ट लिखा है, जिला आयुर्वेद अधिकारी बेमेतरा कलेक्टर कार्यालय के पीछे जिला पंचायत परिसर बेमेतरा, यहाँ का पिन कोड है चार नौ एक तीन तीन पाँच। ये पता है जहाँ पर आपको भेजना है। या तो आप स्वयं जा कर के भी सबमिट कर सकते हैं, अन्यथा आप वो मैंने दो माध्यम बताए, स्पीड पोस्ट या फिर रजिस्टर्ड पोस्ट। चयन की प्रक्रिया जो है वो मेरिट के आधार पर उम्मीदवारों के चयन से होगी और जो भी समय समय पर इसके लिए सिद्धांत या निर्देश जारी किए जाते हैं उनका पूरा पालन किया जाएगा। अब आवेदन कैसे करें ये भी समझ लेते हैं हम। आवेदन करने के लिए आपको ए फोर साइज का एक पेपर लेना है। वैसे मैं आपको आवेदन पत्र का प्रारूप नीचे दिखा दूंगा, आप चाहें तो उसे सीधे फोटोकॉपी कर लें या प्रिंट ले लें और उस पर अपनी सारी एंट्रीज करके उसको भेज सकते हैं। आप वीडियो में बने रहिए, मैं नीचे आपको आवेदन पत्र का पूरा प्रारूप दिखाने वाला हूँ। पूरा भर करके बिना काट छाट के इसको स्वयं का पता लिखकर एक लिफाफा लगा दें और उसके बाद फिर लिफाफे के ऊपर विज्ञापित पद का नाम, आवेदन, विज्ञापन क्रमांक, ये सब कुछ लिखकर आप इसे भेज दें। साथ में सक्षम अधिकारी द्वारा जारी किया गया छत्तीसगढ़ का मूल निवास प्रमाण पत्र संलग्न करना बहुत ज़रूरी है और मूल निवासों को ही, मूल निवासियों को प्राथमिकता दी जाएगी। पात्र अभ्यर्थियों का मेरिट क्रमानुसार प्राथमिकता दिया जाएगा। जन्मतिथि के प्रमाणन के लिए आपको हाई स्कूल का मार्कशीट लगाना पड़ेगा और इसके अलावा जीवित पंजीयन का एक प्रमाण पत्र आपके पास होना चाहिए और वो प्रमाण पत्र रोजगार कार्यालय में पंजीयन का जो प्रमाण पत्र जिसका मैं जिक्र कर रहा हूँ वो इस विज्ञापन तिथि के पहले का होना चाहिए। मतलब आपका जो बेरोजगारी का पंजीयन है इस विज्ञापन से पहले हुआ होना ज़रूरी है। तो ये कुल मिलाकर के बातें थी जो मैंने आपको बताई, काम की थी आपकी, और इसमें कोई महत्वपूर्ण बात ऐसे मुझे तो नहीं दिख रही है। पता एक बार फिर इन्होंने बताया है और इसके अलावा तो कोई महत्वपूर्ण सूचना इसमें मुझे नहीं मिल रही। अब मैं आपको आवेदन पत्र का प्रारूप दिखा देता हूँ। ये प्रारूप है, इसमें एक फ़ोटो चिपकाना है, आवेदन पत्र का नाम लिखना है, विज्ञप्ति क्रमांक और दिनांक लिखना है, आवेदन का नाम, आवेदक का नाम, पिता पति का नाम, जाति, जन्मतिथि, शब्दों में अंकों में राष्ट्रीयता, आवेदक की श्रेणी, श्रेणी से पर्पज यहाँ पर अनुसूचित जाति, जनजाति या अन्य पिछड़ा वर्ग या सामान्य जो भी कुछ होगा वो होगा। फिर स्थायी पता और आपका वर्तमान पता, पत्र व्यवहार के लिए और शैक्षणिक योग्यता पूरा डिटेल लिख देना है आपको, और रोजगार कार्यालय का नाम और पंजीयन क्रमांक, विवाहित हैं तो विवाह की तिथि, जीवित पद बच्चों की संख्या।
बच्चों की संख्या का डिटेल आपको देना है। फिर मोबाइल नंबर लिखना है, ईमेल लिखना है। इसके बाद अपना जहाँ से आपने फॉर्म भरा है उस स्थान का नाम, दिनांक और अपना हस्ताक्षर। इतना करके आप ये आवेदन भेज दें। आपका आवेदन समय पर मिल जाएगा तो आपके आवेदन पर ज़रूर विचार किया जाएगा। आवेदन पत्र के साथ एक घोषणा पत्र भी आपको सबमिट करना है नीचे हस्ताक्षर करके। तो मित्रों, ये पूरी जानकारी मैंने आपको दे दी। जिला आयुर्वेद अधिकारी कार्यालय बेमेतरा में जो 20 पद आए हैं सीधी भर्ती के, उसको किस तरह से आपको फुलफिल करना है उसके बारे में। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। हम फिर आपसे मुलाकात करेंगे अगली किसी वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। नमस्कार।